नमस्कार, मैं साक्षी MNS NEWS LIVE में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आइए आज कुछ खास खबर देखते हैं। पानी के लिए किसान बैठे भूखे हड़ताल पर, शासन प्रशासन की अनदेखी। भंडारा जिले की सिंचाई की पर्याप्त व्यवस्था होने के बावजूद भी सरकार की लतीफी से किसानों को सालों साल इंतजार करना पड़ रहा है।
और ये तहसीलदार को भी दिया, दो चार बार ठहराव दिया कि ये सिंचन वीर या पानी ये झरी तालाब में आने को होना और हमारा हमारे जो पब्लिक है इसका काश्तकार का फायदा होने को।
झरी तलावाच्या ह्या संबंधित सर्व शेतकऱ्यांच्या सोयीसाठी इटियाडोह धरणाचे पाणी झरी तलावात सोडून सिंचनाची सोय करावी ह्या मागणीला घेऊन मागचे दोन हजार दोनला आमचा सर्व शेतकऱ्यांचा खूप मोठा आंदोलन झाला. त्यावेळी पालकमंत्री अनिस अहमद यांनीसुद्धा तीन महिन्यात आम्ही ही मागणी पूर्ण करू असं आम्हाला आश्वासन दिलं. त्यानुसार झरी उपसा सिंचन योजना बजेट तयार झाला. विदर्भ पाटबंधारे विकास महामंडळ नागपूर यांनी तो इस्टिमेट ब्याण्णव कोटीचा बनवला. तीन टप्प्यामध्ये इस्टिमेट बनवला. संकल्पचित्र संघटना नाशिक यांच्याकडेसुद्धा ब्याण्णव कोटीचा इस्टिमेट मागच्याच सात सात आठ वर्षाच्या अगोदर बनवला. मंत्रालयात त्याला प्रशासकीय मान्यतेसाठी पाठवण्यातसुद्धा आला, पण अजूनपर्यंत कारवाई काहीच झाली नाही.
भंडारा जिले के लाखांदूर तहसील की चारों ओर सिंचाई की भरपूर सुविधा है, फिर भी यहाँ के किसान खेती की सिंचाई करने हेतु तरसते हैं। लाखांदूर तहसील के इटियाडोह का पानी छोड़कर किसानों पर्याप्त मात्रा में पानी देने की मांग विगत 25 वर्ष से हो रही, लेकिन सरकार ने केवल आश्वासन के सिवाय कुछ नहीं दिया। बताते हैं कि जरी तालाब के करीब पौने दो से एकड़ में फैला हुआ है और इस तालाब ढाई हजार हेक्टेयर जमीन को सिंचाई करने की क्षमता है। एक अनुमान में सन 2010-11 में इस तिरानवे करोड़ रुपए खर्च करने की योजना थी। कई बार इटियाडोह का पानी छोड़ने की गूंज उठी तो झरी उपास सचिन योजना तैयार कर सन 2012 में करीबन 618 लाख रुपए के पहले टप्पे के प्रस्ताव को मंजूरी दी गई, लेकिन आरोप है कि पहले टप्पे की राशि आखिर कहाँ गई। बारिश का पानी कम ज्यादा होने से मुरझा पार्टी के साथ साथ इस, इस विभाग की ढाई हजार हेक्टेयर जमीन की फसल बर्बाद होती है। किसान त्रस्त है और सिंचाई की व्यवस्था करने की मांग कर रहे हैं।
दो आवाज दो,
हम एक है, हम एक है।
हमारी मांगे पूरी
पूरी करो, पूरी करो, पूरी करो,
हमारी मांगे पूरी करो,
पूरी करो, पूरी करो, पूरी करो, खाली करो, खाली करो, खाली करो, हमारी मांगे पूरी करो।
वरना कुर्सी खाली करो।
हमारे साथ में अभी दिघोरी बड़ी के सरपंच है अरुण जी गबने, इनसे हम बात करते हैं। गबने साहब, मुझे बताइए कि तालाब में अगर इटियाडोह का पानी यहाँ लाया गया तो यहाँ से कितने किसानों को फ़ायदा हो सकता है, कितने गाँवों को उसका लाभ मिल सकता है?
ह्या तलावाच्या आधारे जवळपास मागील सर्वेनुसार सोळा गावांना पाणी, सोळा ते अठरा गावांना पाणी पुरवठ्याचे इटियाडोह जर पाणी या तलावात टाकलं झरी तलावामध्ये तर सोळा ते अठरा गावांना पाणी <clears throat> भरपूर होईल आणि उन्हाळी फसलसुद्धा होण्याची शक्यता आहे. शक्यता न म्हणजे पूर्णपणे ज्या नाकारता येत नाही. आणि आपले शेतकऱ्यांची मुलं एका पाण्यानं शेती गेल्यामुळे आपल्या शेतकऱ्यांची मुलं नागपूरला, मुंबईला, कुठे पुण्याला कामाला कामाला जातात, ते इथंच थांबतील, स्थलांतर म्हणजे स्थलांतर होणार नाही इथच्या शेतकऱ्यांच्या मुलांचं. त्यामुळे मागील वीस वर्षापासून आमची जोरात मागणी रेटून धरलेली होती, तरी पण ते कुठं पैसा मंजूर झाला, हे झाला, ते झाला, सरकारला आपण जाब विचारला असता पैसा मंजूर झाला असं मागे काहीतरी प्रतिनिधी सांगितलं होतं, परंतु त्याचा काही कोणतंही काम चालू झालं नाही, कोणताही प्रतिनिधी इथं भिरकून पाहत नाही. त्यामुळे इथं महाराष्ट्र शासनाने विशेषतः भंडारा जिल्ह्यातील लोकप्रतिनिधींनी याकडे विशेषतः लक्ष देऊन हे काम त्वरित पूर्ण पूर्णत्वास नेलं पाहिजे.
पंचायत समिति के सदस्य गुलाब जी कापसे हमारे साथ में, आइए इनसे बात करते हैं। कापसे जी, मुझे बताइए कि ये तालाब आपके चुनावी क्षेत्र में आता है और काफ़ी किसानों को इसका लाभ हो सकता है, लेकिन सरकार की प्रशासन की लेट लतीफ़ी के कारण किसानों को पानी नहीं उपलब्ध हो रहा है।
हाँ। हाँ।
आपका क्या कहना है?
हाँ। मेरा कहना ऐसा है क्या ये पूरा जिला परिषद क्षेत्र में चौदह गांव आता है, इसमें वो कोई कोरट भाव है, कौन सी कैसी जगह है, इसलिए ये एक पानी से ये साल में ये पानी से हमारी ये तेरह चौदह नहीं बीस गांव की फसल गई। तो ये सिंचन ये झरी तालाब में इटियाडोह का जब पानी आया तो ये सब लोगों का फायदा हो जाएगा। और ये हमारे बेरोजगार वाले हैं वो चंद्रपुर, नागपुर इधर उधर नहीं जा सकते, ये मेरा कहना है। और मैं या का, बालाजी काशीवार ने क्या ये अपना आमदार जी, इसके साथ मैं दो चार बार बैठा। मैं।
आईडी के युवा किसान मानबुंदी दहलविले ने नेतृत्व में परिसर के किसान तथा सरपंचों ने अपनी विविध मांगों को लेकर मुरझा में मंगलवार से भूख हड़ताल अनशन शुरू कर दिया है।
सर, ये हमारा नियोजन गए दस सा-, दस महीने से चल रहा है ये आमरण उपोषण के लिए, और जो हमारे आमरण उपोषण की वजह है और हमारे मांगे हैं वो हमने बैनर पे लिखी हुई है। इनमें से झरी उपसा सिंचन का काम म्हणजे मराठीत लिहिलं आहे. झरी उपसा सिंचनाचे काम सुरू करून शेतकऱ्यांना सिंचनाची सोय उपलब्ध करून देणे, दहेगाव माईन सुरू करून बेरोजगार युवकांना काम उपलब्ध करून देणे. आमच्या परिसरात प्रचंड वनसंपदा आहे, वनावर आधारित उद्योग निर्माण करून बेरोजगार युवकांना काम उपलब्ध करून देणे, मुरझा ते तिटका डांबरीकरणाचे अर्धवट काम पूर्ण करणे, पारडी मुरझा राईस मिलपासून अर्धवट असलेला डांबरीकरणाचा काम दहेगाव मुरमाडी रोडला जोडणे, इटियाडोह तलावाचे पाणी झरी तलावात सोडणे, सगळ्यांशी चर्चा करून वेळेवर घेतलेला विषय आहे. तुडतुडा मावा रोगाचे पैसे शेतकऱ्याच्या खात्यावर जमा करणे, तसेच ज्या शेतकऱ्यांना पट्ट्याची जागा मिळाली आहे त्यांनाही मावा तुडतुड्याच्या पैशाचा लाभ देण्यात यावा. झरी तलावावर जाण्यासाठी शेतकऱ्यांना रस्त्याची सोय करून देणे. इन सब मांगों के लिए हमारा उपोषण रास्ता है. और शासन का अभी, महाराष्ट्र शासन का अभी शीतकालीन अधिवेशन जो चालू है, हमारी यही इच्छा है कि अगर ये अधिवेशन में अगर हमारा इस मांगों को लेकर कोई तारांकित अगर क्वेश्चन वहाँ पे होता है तो हमारे हमारे किसान भाई और बेरोजगारों के लिए बहुत अच्छा काम होगा. अगर हमारी ये मांगे अगर पूरी नहीं होती तो हम तब तक कि हम हमारा आमरण उपोषण पीछे नहीं लेंगे. अगर हमारे उपोषणकर्ताओं का अगर कम ज़्यादा होता है तो इसकी जिम्मेदारी प्रशासन के ऊपर रहेगी और ये हमारी मांगे जो है ये रास्त है.
के लाभ क्षेत्र के अंदर आने वाले दहे गांव के सरपंच हमारे साथ में हैं. आइए हम दहे गांव के सरपंच जोड़े जी से हम बात करते हैं. जोड़े जी, मुझे बताइए, इस तालाब में पानी नहीं आने से किसानों का क्या क्या क्षति हो रही है, क्या नुकसान हो रहा है?
देखिए, जो खेती का मसला है तो उसके लिए सिंचन की सुविधा अत्यंत ज़रूरी होती है और पिछले पचास सालों से इस देश में सिंचन के क्षेत्र को बढ़ावा देने के लिए हमारे सरकारें प्रयास कर रही है, उसके बारे में बोल रही है, लेकिन जिस वक्त ग्राउंड लेवल पे ऐसी चीज़ों के बारे में हम सोचते हैं तो जैसे छोटे-छोटे गांव रहते हैं उसमें तालाब होता है और भंडारा और गोंदिया ज़िले की अगर बात करते हैं तो ये तालाबों के ज़िले करके पूरे देश में प्रसिद्ध है. तो ऐसे में अगर हमारे किसानों की खेती जो है इस तालाब के ऊपर, यानी सिर्फ चार महीने तक खेती अगर किसान कर रहा है तो उसके खेती को पर्याप्त कीमत मिलना यानी उसको उत्पादन मिलने के लिए कम से कम उसको आठ महीने तक खेती करने की ज़रूरत है, ज़रूरत है. तब उसको जैसे अपन बोलते हैं ना रब्बी और खरीफ, तो वो दोनों हंगाम अगर हो जाए तो वो थोड़ा संपन्न हो सकता है. और ये जिस तालाब के एरिया में हम खड़े हैं तो ये पूरे महाराष्ट्र में परिचित है, क्योंकि गई पच्चीस पैंतीस सालों से यह आंदोलन चल रहे हैं. यह आंदोलन इस मसले में है कि इस तालाब के ऊपर फिलहाल मुरजा, झरी और पारडी ये तीनों गांव की फसलें ली जाती है, लेकिन इसके ऊपर ली गई खरीफ फसल भी बहुत सारे किसानों को तक, तकलीफ होना जाने के कारण वो पानी में चली जाती है। यानी पानी के कारण अगर फसल पानी में गई तो अगर ये तीनों गांव में गांव को अगर इस तालाब का अगर फ़ायदा नहीं है तो ये बाकी के सराउंडिंग वाले जो गांव है उन तीस पैंतीस गाँव को उस अगर इटियाडोह बांध से अगर पानी आने की यहाँ सुविधा हो जाए तो वो मसला हल हो सकता है। ये बात इसलिए महत्वपूर्ण है क्योंकि इस देश में नदी जोड़ प्रकल्प के बारे में अगर चर्चा हो सकती है, उसके अरबों खरबों रुपए के बारे में अगर चिंतन मनन हो सकता है, तो ये सिर्फ लगभग सौ या डेढ़ सौ करोड़ की स्कीम है और मेरे ख्याल से ये इस महाराष्ट्र के राज्य के बजट से बहुत कम हिस्सा है। अगर ये डेढ़ सौ दो सौ करोड़ में अगर ये तीस पैंतीस गांव सुजलाम सुफलाम हो सकते हैं तो मेरे को ऐसा लगता है कि गवर्नमेंट में इसके बारे में ज़रूर ध्यान देना चाहिए। लेकिन जब यहाँ कुछ आंदोलन खड़े होते हैं, मोरेश्वर अपने टेम्बुरने साहब ने उन्होंने उन्होंने भी आंदोलन खड़ा किया था, लेकिन ये शासन व्यवस्था उनको गुमराह करती है, उनको दिखावे के लिए कुछ फंड मंजूर वगैरह किए करके उनको प्रसिद्धि देती है, लेकिन बाद में उसके बारे में कुछ भी इम्प्लीमेंटेशन नहीं होता। और जब से मैं मेरे को समझ में आ रहा है ये झरी का मसला ये सभी राज्यकर्ता लोगों ने गंभीरता से नहीं लिया, इसलिए ये जो मुरजा और पारडी और झरी के जो बेरोजगार लोग हैं जो खेती के ऊपर निर्भर है, वो अपना पूरा यानी चरितार्थ खेती के ऊपर रहे, उसके उससे उनका पूरा निपटारा न होने के कारण मेरे को लगता है कम से कम 200-300 लड़के आज नागपुर, मुंबई, पूना में रोजगार के लिए गए हैं, यानी स्थलांतर चल रहा है। तो मेरा कहना है कि अगर हमारे राज्य के मुख्यमंत्री काश्तकारों के लोगों बच्चों को सलाह देते हैं कि उन्होंने खेती करनी चाहिए, तो उनके ध्यान में ये बात समझ में आनी चाहिए कि जिस आधार पे खेती चल रही है, जो सिंचन की सुविधा लगती है, उसको भाव देने की सुविधा लगती है, तो उसके बारे में हमारे गवर्नमेंट बिल्कुल गंभीर ने इसका हल हमारे गवर्नमेंट ने निकालना चाहिए।
भंडारा जिले के लाखांदुर तहसील के ग्राम झरी एक गांव के एक बहुत बड़ा तालाब जो है, वो तालाब के ऊपर हम अभी खड़े हैं और प्रमुखता से मांग है कि इस तालाब का पानी हमारे लाखांदुर तहसील के गांव को मिलना चाहिए, जहां करीबन ढाई हज़ार हेक्टेयर से भी ज़्यादा खेती सिंचाई के अंदर आ सकती है। लेकिन प्रशासन आ, इसके तरफ ध्यान नहीं दे रहा है, सरकार ध्यान नहीं दे रही है और पिछले कई सालों से करीबन तीस से पैंतीस सालों से ये ये प्रलंबित प्रश्न है, लेकिन अभी तक के सरकार इसको नहीं छुड़वा रही है। अभी बहुत समय हो चुका है, यहाँ के किसान परेशान हैं और अभी ज़्यादा समय इंतज़ार नहीं कर सकते। आज खास करके तालाब में पानी होना चाहिए, सिंचाई होना चाहिए माध्यम से आज भूख हड़ताल पर भी यहाँ के इस परिसर के सरपंच और जनप्रतिनिधि बैठे हुए हम अभी इस तालाब पर खड़े हुए हैं और इस भूख हड़ताल का नेतृत्व करने वाले मान बिंदु दैवले जी और इनके साथ में इस परिसर के सरपंच और जनप्रतिनिधि यहाँ उपस्थित है। आइए हम इनसे बात करते हैं। दैवले जी, मुझे बताइए, आपकी प्रमुखता से क्या मांग है?
सर, लगभग ये अठारह या बीस साल से हमारे किसान भाई इस झरी तालाब में इटियाडोह का सिंचन पानी आने के लिए हम लड़ा दे रहे हैं, लेकिन इस बात पे शासन को इस बात की खबर है, लेकिन यहाँ पे कोई नेता हमारा नेतृत्व करने को तैयार नहीं है। और हर साल हमें जो लास्ट लास्ट में जो परेशानी होती है, जो कि लास्ट में जो खेती होती है हमारी, उसमें पानी नहीं जाता और हमें दुष्काल का सामना करना पड़ता है। और दस दस महीने से पहले मैं इस काम में लगा हुआ हूँ। हमारे एरिया के जो भी जितने भी सरपंच ग्राम पंचायत है, उनको मैं एक अर्ज लिया दे, दिया हूँ और उनसे मैं ठहराव लिया। और ये ठहराव के माध्यम से माननीय मुख्यमंत्री साहब, माननीय पालक मंत्री जी, माननीय जिलाधिकारी साहब, माननीय आमदार साहब और खासदार साहब को इसका निवेदन दिया हूँ। और अभी कल से आ, आज से हमारा आमरण उपोषण इस बात के लिए चालू है। और तक अगर इसमें पानी अगर गिरा तो हमारे किसान भाई आराम से अपनी रोजी रोटी कमा सकते हैं और दो वक्त का खाना आराम से खा सकते हैं। मैं तो ये बोलना चाहूँगा, हम शासन को हम भीख नहीं मांग रहे, शासन को हम भीख नहीं मांग रहे। और हम अगर यहाँ में अगर पानी आ जाता है तो हम एक आराम से ज़िंदगी अपनी जी सकते हैं। लगा प्रश्न हमारे बाल बच्चों का, उनको पढ़ाना, शादी करना, ये सब बातें हमारे लिए बहुत कठिन हो, होती जा रही है, क्योंकि महंगाई इतनी बढ़ी चुकी है कि हम हम क्या कर सकेंगे। अगर यहाँ पे अगर पानी आता है तो दो वक्त की रोजी पेट के लिए हमारे को कुछ खाने को मिलेगा। अगर ये सब चीज़ें नहीं हो सक, नहीं हो सकती तो मैं ये बोल बोलूँगा कि हमारे जो लोक प्रतिनिधि है इनको ये ये बात छेड़ते नहीं है। मैं बोलता हूँ ये लोक प्रतिनिधि अगर गांव में आते हैं तो इनको मैं बोलूँगा गांव बंद करते, इनका गांव बंद ही करेंगे हम, और ज़्यादा करेंगे तो हम अपने हिसाब से इनको जूते से भी मारेंगे, ये मैं बोलता हूँ। क्योंकि
इसके पहले भी 2012 में इस तालाब के लिए सरकार ने एक प्रस्ताव भेजा था इटियाडोह से पानी इस तालाब के अंदर लाने का और यहाँ से फिर किसानों के लिए सिंचाई की जाएगी। इसके लिए करीबन छः सौ पंद्रह लाख और पंद्रह लाख रुपए वगैरह कुछ मंजूर किए गए थे, लेकिन उसके बाद में काम की तरफ किसी ने ध्यान नहीं दिया। इसके बारे में क्या कहना है?
नहीं, ये सब बातें बोलने के लिए लगती है मेरे को, लेकिन इस बात का कोई पुष्टि हुई नहीं है। लेकिन सब बोलते हैं कि ये, हम पहले से बोलते हैं कि झरी तालाब में इटियाडोह का पानी आना चाहिए और इसका नामांतरण हुआ है झरी उपसा सिंचन, लेकिन ये नामांतरण हुआ लेकिन इसका अभी तक के काम भी शुरू नहीं हुआ। और ये बोलते हैं कि हमारे लोक प्रतिनिधि बोलते हैं कि इसके लिए इतना निधि मंजूर हुआ, इतना निधि मंजूर हुआ, लेकिन मंजूर हुआ 2012 में बोल रहे कोई, लेकिन इसका अभी तक के कोई काम भी चालू नहीं हुआ। तो हम कैसे समझ सकेंगे? हम किसान हैं, कोई अडानी नहीं है। हम हमारे हमारे को चूतिया बनाने का काम हमारे लोक प्रतिनिधि अगर करते होंगे तो इनका ये हमारे ऊपर का जो इनका है आशीर्वाद नहीं है। ये हमें हमेशा हमेशा ऐसे लालीपाप दे, देते जा रहे हैं। अगर ये राजकारण का माध्यम से अगर ऐसे करते होंगे तो हम हम लोकशाही में जी रहे हैं, लोकशाही का हम अपमान नहीं करेंगे। लेकिन मैं ये बोलता हूँ कि आने वाले जो अभी चुनाव है तो हम सब ग्राम पंचायत मिलकर बहिष्कार करेंगे। इस है।
या झरीच्या तळ्यामध्ये आम्हाला विट्याडोचा पाणी पडला पाहिजे. आणि हे चौदा गावं आहेत तर आमच्या चौदा गावाला खूप म्हणजे पाण्याची व्यवस्था होईल आणि सुद्धा रब्बीसुद्धा सुरू होणार आहे. कारण आमचा वावर तिकडे लाट आहे. तर नाही का सर आमच्या वावराकडे नाही का हे लोक का नाही पाणी नाही जाऊ देत आम्ही दुसऱ्याला आपली जमीन देतो सर.
आइए देखते हैं हमारे भंडारा ब्यूरो चीफ निशांत लांजेवार की खास खबर MNS NEWS के लिए। तो खबरों में आज के लिए बस इतना ही। MNS NEWS LIVE की खबर देखने के लिए MNS Hindi app Play Store से आज ही डाउनलोड करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए धन्यवाद।